आकाशवाणी दिल्ली प्रस्तुत करता है विशेष फ़ोन इन कार्यक्रम रेडियो डॉक्टर।
नमस्कार। रेडियो डॉक्टर के आज के अंक में आप सभी का हार्दिक स्वागत, अभिनंदन। स्वीकार करें शालिनी मित्तल का नमस्कार। श्रोताओं, रोज हम आपके लिए लेकर आते हैं रेडियो डॉक्टर और उम्मीद करते हैं कि आप कार्यक्रम को पूरी तरह से, अच्छी तरह से सुनते भी हैं और अपने जीवन में लागू भी करते हैं। हर दिन एक विशेष हमारा विषय होता है और हर दिन हमारे साथ होते हैं एक विशेष रेडियो डॉक्टर। आज का क्या विषय होगा? यही बताने के लिए बस यही समय है। तो आ जाइए आप सभी अपने रेडियो सेट के पास, क्योंकि कार्यक्रम शुरू हो चुका है आपका पसंदीदा रेडियो डॉक्टर। और आज के रेडियो डॉक्टर में हमारे साथ रेडियो डॉक्टर के रूप में मौजूद हैं डॉक्टर सुनीता गुप्ता। आप सीनियर प्रोफेसर एंड हेड हैं department of oral medicine and radiology, Maulana Azad institute of dental sciences, new Delhi. और टॉपिक हमारा क्या है? डॉक्टर साहब, टॉपिक बताइए।
<laughs> बिल्कुल, आज हम डिस्कस कर रहे हैं ओरल ट्रॉमास पे।
हम्म। जी, और डॉक्टर साहब ने मुझे बताया कि ये टॉपिक बहुत खास है। क्यों खास है और किस लिए खास है, वो भी हमारे श्रोता ज़रूर जानना चाहेंगे, क्योंकि ट्रॉमा ये हम सुनते रहते हैं कि ट्रॉमा क्या होता है, वो भी आपसे ही मैं जानना चाहूँगी, क्योंकि आप एक मेडिकल लैंग्वेज में हमारे सुनने वालों को बताएँगे।
हम्म हम्म
पर ट्रॉमा और ओरल केयर ये कैसे आपस में जुड़ते हैं?
हम्म
तो आपने जब हमारी बातचीत हो रही थी तो मुझे बताया था कि ओरल जो ट्रॉमा केसेस होते हैं वो बहुत इंपॉर्टेंट होते हैं उनके बारे में जानकारी रखना, और ये काफी बड़ी तादाद में होते हैं।
हम्म बिल्कुल।
तो सोचा क्यों ना ये हमारा विषय आज रखा जाए और हमारे वो श्रोता जो इस तरह से इस विषय पर कुछ खास जानना चाहें, कोई समस्या उनकी हो या कार्यक्रम में आगे वो सुने और उन्हें लगे कि हाँ इस तरह की कोई समस्या से वो भी जूझ रहे हैं, तो वो हमारे साथ आज जुड़ सकते हैं। पर कार्यक्रम शुरू करूं मैं सबसे पहले डॉक्टर सुनीता आपसे ये जानना चाहूँगी, जो विषय है हमारा उसके बारे में थोड़ा सा बताइए, व्हाट इज ओरल ट्रॉमा?
हम्म हम्म। देखो, ट्रॉमा मतलब किसी भी चीज से हमें जब चोट लगती है, एक चोट तो होती है कि कोई हमें साइकोलॉजिकल दे रहा है, कुछ होता है हमें फिजिकल ट्रॉमास होते हैं, पर जिस ट्रॉमा की आज हम बात कर रहे हैं वो हम कर रहे हैं ओरल ट्रॉमा।
हम्म हम्म हम्म
ट्रॉमा मतलब ये होता है कि जब आपको इंटेंशनल या नॉन इंटेंशनल, डायरेक्ट और इनडायरेक्ट, किसी भी तरह से जब आपको कोई चोट लगती है।
हम्म
अगर मैं कहूँ कि थोड़ा सा विस्तार में कि इनडायरेक्ट है, इनडायरेक्ट का मतलब ये है कि कोई आपके ऊपर कोई किसी ने आक्रमण किया है, ठीक है, या आप गिर गए हो, ठीक है, या फिर किसी ने आपको धक्का दे दिया, for example.
हम्म
So these are some of the indirect. Direct traumas होते हैं जैसे कोई सुसाइडल अटेम्प्ट करता है, कोई बच्चे में बात करें कि खेलते खेलते गिर गया, कोई फुटबॉल सॉकर खेल रहे हैं, हॉकी खेल रहे हैं, गिल्ली डंडा खेल रहे हैं, सड़क पे कोई पत्थर आया, आपका पैर अटक गया, आप गिर गए हो, किसी आप वेन्यू में शादी में गए हैं, कारपेट के नीचे आपका पैर फंस गया सैंडल्स में और आप सडनली गिर जाते हो नीचे, फॉर एग्जाम्पल।
हम्म जी जी।
तो जब आप गिरते हो तो आप मुँह के बल गिरते हैं या सामने की तरफ़ गिरते हैं, डिपेंडिंग कि आपको किस तरह से चोट लगी है।
हम्म हम्म
और उस वक्त में जो सीधा इम्पैक्ट आता है वो आता है मुँह के ऊपर आता है। जब मुँह पे आता है तो वो हमारा फेस, जो हमारा मुँह है उसके साथ साथ दांतों के ऊपर या उसके आसपास के मसूड़े या सॉफ्ट टिश्यू के ऊपर एकदम चोट लग जाती है।
हम्म
और उसमें भी अलग अलग तरह से, या तो हमारे दांत फॉर एग्जाम्पल टूट गया, या जो सामने वाली चीज है वो हमें चुभ गई टूटने के बाद, शीशा है शीशा टूट गया, कार एक्सीडेंट हुआ है, रोड पे गिर गए हो, रोड के ऊपर के गिरे हुए थोड़े पत्थर हैं, छोटी छोटी चीजें हैं, वो आपके होंठ में फंस गई है ये फॉर एग्जाम्पल, या आप एकदम फुटबॉल खेल रहे हो या हॉकी खेल रहे हो या फिर कोई और कोई भी स्पोर्ट खेल रहे हैं एंड सडनली आपको बॉल, क्रिकेट का बॉल ही आपको हिट करता है, तो होंठ के ऊपर लगता है और जाके वो बॉल इम्पैक्ट करता है आपके दांतों के ऊपर करता है, तो दांत के ऊपर फ्रैक्चर हो गया फॉर एग्जाम्पल।
हम्म जी जी।
तो जॉ का फ्रैक्चर एक अलग होता है, फेशियल ट्रॉमाज अलग होते हैं, बट उसके साथ साथ जो हम ओरल ट्रॉमाज की बात कर रहे हैं वो ये ट्रॉमा की बात कर रहे हैं कि जो हमें इंजरी हो जाती है।
हम्म।
ये इंजरी तो एक हुई कि जो हमें डायरेक्ट इनडायरेक्ट वे से हुई है। कई बार होता है बच्चों में, हमारे पास जो कई बच्चे भी आते हैं उनको अब्यूज किया जाता है, अलग अलग स्कार मार्क के साथ में मारा जा रहा होता है या कुछ, उसमें भी उन बच्चों के ऊपर, उन बच्चों के भी फेशियल ट्रॉमास हुए होते हैं, स्कार्स के साथ साथ में उनकी भी इंजरीज हुई होती हैं, वो एक अलग फॉर्म है। कुछ बच्चे हैं जो व्यसन लेते हैं फॉर एग्जाम्पल, और या कुछ बड़े भी हैं और उनको पता नहीं चलता है कि वो कैसे चला रहे हैं, स्कूटर से गिर जाते हैं, मोटरसाइकिल से गिर जाते हैं, नशे में पता ही नहीं होता है, वो ट्रॉमा से खोने शुरू हो जाते हैं।
हम्म।
लोकलाइज ट्रॉमा की बात करूं, कई बार होता है कि हमने कोई डेंचर लगवा लिया फॉर एग्जाम्पल, और वो डेंचर की जो एक वायर है वो चुभते जा रही है, चुभते जा रही है, चुभते जा रही है, जीभ के ऊपर चुभ रही है, गाल पे चुभ रही है, हम इग्नोर करते जा रहे हैं।
हम्म।
स्पेसिफिकली बुजुर्ग होते हैं, कुछ डेंचर्स पहने, कुछ पहना हुआ है, वो बच्चों को परेशान नहीं करना चाहते हैं, उनके पास भी टाइम नहीं होता उनको कि क्या प्रॉब्लम आ रही है, वो बताते भी नहीं है, और फिर वो ट्रॉमा होते जाता है मुँह के अंदर, जो एक बाद में धीरे धीरे एक भयंकर रूप ले लेता है, तो वो भी एक फॉर्म है ट्रॉमा का।
जी। एक फॉर्म। बहुत सारे आपने फॉर्म्स बताए, बल्कि मुझे लग रहा था ये आप छोटा सा एक प्रश्न लग रहा था सुनने में, लेकिन जब आपने बताया तो पता चला कि ये कितना वृहद है, कितना वास्ट है। और जब हम ओरल ट्रॉमा की जब बात कर रहे हैं तो इसमें बहुत सारी आपने चीजें बता दी, और साथ ही साथ मेरा जो दूसरा प्रश्न था कि किस कारण से या कॉजेज क्या होते हैं, वो भी आपने इसी में बताया कि किन कारणों से ये ओरल ट्रॉमा हो सकता है। तो हमारे सभी श्रोता जो इस कार्यक्रम के साथ जुड़े हैं वो समझ गए होंगे, और ये बहुत आम समस्या है, ऐसा भी नहीं है कि ये कोई गिने चुने लोगों को होती है।
बहुत आम है, बिल्कुल। आप देखो छोटे बच्चा जो रेंगता है, है ना, वो जब चल छह, हाँ वो मुँह में चीजें लेता है, और जब वो छह महीने से अपने घुटनों पे चलना शुरू कर देता है धीरे धीरे से, या आठ महीने नौ महीने में, वो क्या करेगा पता नहीं चलता, मदर कुछ काम कर रही है, घर के लोग कुछ काम कर रहे हैं, वो सडनली सीढ़ी पे से गिर जाएगा, क्योंकि वो बच्चे बड़े उत्सुक होते हैं, बेड के ऊपर चढ़ते हैं, उनको टिका के बिठाया होता है और सडनली नीचे लुढ़क जाते हैं।
हाँ हाँ, वो भी सीधे मुँह में ही लेता है चीजों को। हाँ। हम्म। हाँ। हम्म। हम्म हम्म।
प्रैम में होते हैं, ठीक से बंद नहीं की होती है तब भी वो गिर जाते हैं।
बहुत बिल्कुल।
तो बहुत,
और कभी कभी तो अ, ऐसे भी बहुत केसेस होते हैं, ऐसे बालकनी से गिर गए या छत से गिर गए, तो उसमें भी ट्रॉमा ये ओरल हो सकता है।
हाँ बिल्कुल बिल्कुल। अभी एक बहुत इंटरेस्टिंग थोड़े दिन पहले की बात है, और कुछ स्कूल में किसी ने, बहुत प्रीमियम स्कूल है, उन्होंने अपना कोई एनुअल फ़ंक्शन कुछ करवा रहे थे वो।
हम्म हम्म।
तो ये करीब चौदह साल का बच्चा है, डॉटर लड़की है वो, तो सडनली फ्रैंक्टिकली रात को दस बजे फ़ोन आता है कि वो जो है ना स्कूल में क्या हुआ कि पानी की बोतल वो बैग में दूर रखवा देते होंगे, इतनी गर्मी थी, डिहाइड्रेट हो गया बच्चा और उसका चक्कर आके वो गिर गया उधर पे, स्टेज पे ही गिर गया।
हम्म हम्म।
स्टेज पे गिरने से क्या हुआ कि उसका एक दांत जो लेफ़्ट साइड का था वो तो फ्रैक्चर हो गया और राइट साइड का दांत पूरा ही निकल गया बाहर।
ओह, इम्पैक्ट काफी ज्यादा था।
इम्पैक्ट उसका काफी था।
हम्म।
तो वो बच्चा तो रोए रोए रोना रोके, मतलब एक चौदह साल का बच्चा जिसके आगे के परमानेंट दोनों टीथ आपके कॉम्प्रोमाइज हो जाते हैं, तो there is immense psychological impact.
हम्म हम्म। बिल्कुल जी। हम्म।
तो 33 परसेंट से 65 परसेंट जो ट्रॉमा केसेस हैं वो तो तीन साल के नीचे नीचे के लोगों में आता है।
अच्छा।
बाकी टीनेजर में सबसे ज्यादा कॉमन होता है उसके बाद में, which is on the almost on the similar range, but they are also have they उनको भी बहुत ज्यादा ट्रॉमा होता है क्योंकि साइकिलिंग कर रहे होते हैं, एक्टिविटी है बहुत, चंचलता है, गेम्स हैं, स्पोर्ट्स हैं, चंचलता है, लड़ाई झगड़े हैं इस क्लास स्कूल में, क्लास में, तो बहुत प्रोन है, बिल्कुल
हम्म। बिल्कुल बिल्कुल, कई सारे गेम स्पोर्ट्स में बच्चे पार्टिसिपेट करते हैं। जी। हम्म हम्म बहुत प्रोन है आपका माउथ बिल्कुल सामने रहता है तो जी, तो हमारे श्रोता जरूर समझ गए होंगे कि ट्रॉमा एंड ओरल केयर हमारा आज का टॉपिक है और डॉक्टर सुनीता गुप्ता हमारे साथ हैं।
बिल्कुल।
कार्यक्रम में चार बजे तक बनी रहेंगे हमारे साथ। आपके जितने प्रश्न आज आएँगे उनके जवाब डॉक्टर साहब देंगी और कोशिश करिए उनका लाभ उठा सकें, उनका समय जो यहाँ पर उन्होंने आज अपने व्यस्त शेड्यूल से निकाला है आप सभी के लिए, उसका आप लोग लाभ उठाएँ और सीधे जुड़ जाएँ हमारे साथ।
हम्म, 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 बिल्कुल।
हमारे पास कुछ मैसेजेस भी आ गए हैं, हमारे कोई श्रोता फोन लाइन पर भी वेट कर रहे हैं। एक मैसेज ये है, डॉक्टर साहब लिखने वाली हैं, इन्होंने जानवी अपना नाम लिखा है और ये लिख रही हैं कि आ, मुझे रेडियो डॉक्टर बहुत अच्छा लगता है और ये कार्यक्रम मैं रोज सुनती हूँ और बचपन में मैं एक बार गिर गई थी और एक दांत मेरा खराब हो गया है, उसे कैसे ठीक करूं ये बताइए, और मैंने किसी डॉक्टर को दिखाया भी नहीं है, ये इनका प्रश्न है।
हम्म। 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 आ,
तो खराब हो गया है से क्या हम तात्पर्य समझें?
तो इसका ये हो सकता है कि दांत डिस्कलरेशन हो सकता है, डार्क हो गया हो, ग्रे कलर का हो गया हो, because वो बहुत कॉमन है अगर चोट लग जाती है तो।
हम्म हम्म। हम्म।
और बहुत इम्पोर्टेंट भी है because कई बार होता है कि पहले तो जो बॉटल्स के ढक्कन होते थे ना, वो भी लोग कई मुंह से उससे दांत से खोला करते थे, या फिर कहते हैं कागजी अखरोट है या कागजी बादाम है तब भी उसको च्यू करते।
हाँ जी। हम्म।
तो वो बहुत सारे केसेस ऐसे होते हैं कि जो फ्रैक्चर होकर स्प्लिट हो जाते हैं दांत, या फिर जैसे कभी दाल चावल में भी थोड़ा कंकर आ गया, कुछ आ गया, सडनली आप उसके ऊपर बाइट करते हो या आप कोई सौंफ खा रहे हैं, उसमें भी छोटा सा अगर पार्टिकल आ गया और आपने उसको बाइट कर लिया तो वो इतना कंसंट्रेटेड फोर्स होता है कि वो सडनली टूथ स्प्लिट हो जाता है, क्योंकि डिसिपेट नहीं होते फोर्सेस, सडनली टूथ।
हम्म। अच्छा।
वो केसेस में जो फ्रैक्चर होता है वो पूरा आपका क्राउन से लेके रूट तक का फ्रैक्चर नॉर्मली स्प्लिट हो जाता है, हम ज्यादा कुछ कर नहीं सकते।
अच्छा। हम्म।
पर जैसे इनके केस में हुआ है तो चोट लगी होगी और धीरे धीरे फिर क्या होता है, मतलब ये तो ऐसे ही है कि जैसे हमने पौधे को गमले में लगा दिया, उसके आसपास का अब गमले के अंदर से जब उसको पानी मिलता है, पानी डालते हैं, सींचते हैं, तो उसकी जड़ों से पानी ऊपर तक जाता है।
हम्म।
तो जब हम इस तरह की कोई चोट लग जाती है तो हम क्या करते हैं कि जो हमारे जो न्यूट्रिशन देने वाले जो वेसल्स हैं वो अलग हो जाते हैं, क्योंकि चोट लगती है उसके नीचे हेमेटोमा या एक क्लॉट सा बनता है और धीरे धीरे वो अप, अपनी जड़ें छोड़ देता है, तो दांत को और कोई न्यूट्रिशन मिल नहीं पाता, वो डेड दांत हो गया होगा वेरी लाइकली अब तक, जो बहुत कॉमन कॉम्प्लिकेशन है।
हम्म। ओके। हम्म
और ऐसे केसेस में हम उसको नॉन वाइटल टूथ बोलते हैं। आ, दूसरा ये होता है कि कई बार उसको हम रिजॉर्प्शन बोलते हैं। रिजॉर्प्शन मतलब एक अंदर से घुस घुलना होता है, एक बाहर से घुलना होता है।
हम्म हम्म।
तो ये जो रिजॉर्प्शन हो रहा होगा, हो सकता है इंटरनल रिजॉर्प्शन हो रहा हो, हो सकता है एक्सटर्नल रिजॉर्प्शन हो रहा हो, क्योंकि जो हमारे कुछ सेल्स हैं जो जड़ों के पास होते हैं वो दो दांतों को वायबल रखते हैं, मतलब वो दांतों को जिंदा रखते हैं, उसको न्यूट्रिशन देते रहते हैं। पर जैसे ही इन पे चोट लगती है, वो इस तरह की चोट को वो वो नहीं कर सकते हैं, they can not tolerate that जो भी ट्रॉमा हुआ होता है। तो ग्रेजुअली उसके ऊपर एक कुछ सेल्स ऐसे बनते हैं जो उसको खाना शुरू कर देते हैं, अंदर से कुरेदना शुरू कर देते हैं।
अच्छा।
तो या तो अंदर से कुरेदेंगे या बाहर से कुरेदना शुरू हो जाता है, तो वो भी एक कॉम्प्लिकेशन है। चौथा ये होता है कई बार कि दांत पे इम्पैक्ट इतना आता है कि वो बिल्कुल ही चिपक जाता है जड़ों के साथ, जो जड़ जो नसें उसको सप्लाई करने वाली होती है उन सबको सीवियर करके उसको, तो डिपेंडिंग अपॉन कैसा ट्रॉमा है, I think best is to show in x-ray, because कई बार इसके ऊपर एक सिस्ट भी बन जाती है, बहुत पुराना दांत अगर,
अच्छा। और उन्होंने ये भी लिखा डॉक्टर साहब कि बचपन में हुआ था, यानी काफी लंबा समय भी बीत चुका है।
हाँ बहुत टाइम हो गया है, तो वेरी लाइकली ये भी हो सकता है जहाँ पानी की रसौली बन जाती है ऊपर। हमें लगता है कि दांत पे चोट लगी कोई बात नहीं है, but it has its own consequences, depend करता है किस कहाँ पे चोट लगी, कौन सा फ्रैक्चर हुआ है। अगर मार्जिन थोड़ा सा फ्रैक्चर हो गया है, दांत का इंसाइजल एज का फ्रैक्चर हो गया है, तो उसका ट्रीटमेंट अलग होगा, या थोड़ा सा और डेंटीन के साथ में उसको इन्वॉल्वमेंट है तो सेंसिटिव होना शुरू हो जाता है, ठंडा गर्म भी लगेगा।
हम्म हम्म। जी जी जी।
फिर थोड़ा और फ्रैक्चर होता है जहाँ पे बिल्कुल दांत ही नहीं यहाँ पे दांत से लगा सकते हो, तो वैसे बच्चे भी आते हैं, वैसे एडल्ट्स भी आते हैं हमारे पास में।
हम्म तो ये जब तक ये दिखाएं ना जाकर किसी डेंटल सर्जन को दिखाना पड़ेगा, कोई डेंटिस्ट को विजिट करना पड़ेगा जानवी जी आपको।
बिल्कुल एब्सोल्युटली
और काफी सारे डॉक्टर साहब ने बताया कि कारण हो सकते हैं और बहुत सारी कॉम्प्लिकेशंस भी हो सकती हैं, तो आप डिले ना करें और जरूर जाएं और दिखा लें एक बार।
जी एब्सोल्युटली बिल्कुल
हमारे एक श्रोता फोन लाइन पर भी वेट कर रहे हैं डॉक्टर साहब।
जी।
हेलो।
हेलो शालिनी मित्तल जी को रघुविंदर सिंह चट्ठा का नमस्कार।
हेलो जी। जी चट्ठा जी नमस्कार।
सबसे पहले तो आपके शो में फोन करना और प्रॉब्लम डिस्कस करना बड़ा अच्छा लगता है और प्यारा भी लगता है।
चलिए गाने के साथ आपने भी राइम कर दिया। <laughs> ये गाना हमने डेडिकेट आपको इसीलिए किया था कि आप कुछ ना कुछ तो जोड़ें इसमें और।
और thank thank you madam, मैंने राइम बना दिया उसका।
<laughs> जी बिल्कुल, बहुत बहुत स्वागत है।
डॉक्टर साहब को सादर प्रणाम।
पूछिए प्रश्न क्या पूछना चाहेंगे?
डॉक्टर साहब को सादर प्रणाम।
सादर प्रणाम।
डॉक्टर साहब कई बार जो है ये ओरल जो आप जिस पे हम डिस्कस कर रहे हैं ट्रॉमा इन ओरल ये कभी कभी अननोइंगली हो जाता है।
हम्म।
जैसे हम शुगर केन खा रहे होते हैं या पा, पान खा रहे होते हैं और कई बार तो ब्लीडिंग भी हो जाती है।
हम्म। हाँ। बिल्कुल।
तो तो उस टाइम क्या करना चाहिए? वो कहते हैं पानी की चुली कर लो तो ठीक हो जाएगा लेकिन वो होता नहीं कई बार दांत टूट कर अपने हाथ में आ जाता है।
हम्म।
कृपया बताएँ कि इस प्रॉब्लम को कैसे सॉल्व किया।
हम्म। बहुत ही अच्छा प्रश्न है आपका चड्डा जी। नॉर्मली कोई भी हार्ड चीज़ जब हम खा रहे होते हैं और अगर उस उससे दांत because वो दांत का तब टूटता है जब उसके ऊपर कोई बहुत इम्पैक्ट जब दांत के ऊपर अंदर ही ऑलरेडी कहीं कैविटी होगी आपकी। दूसरा ये होता है रीजन कि ऑलरेडी आपका मसूड़े इन्फेक्शन हो रखा है, उसमें पायरिया की शिकायत होती है। बट इस तरह के केसेस में जब आपको ब्लीडिंग हो रही होती है तो वो बहुत देखना ज़रूरी है कि वो ब्लीडिंग कहाँ से हो रही है। Because कई बार फ्रैक्चर अगर रूट की तरफ़ हो गया, जड़ों की तरफ़ हो गया तो वो अंदर की जो हड्डी है उसके ऊपर भी वो इम्पैक्ट कर रहा होता है। और या फिर जैसे पौधे को हमने गमले में लगाया, बहुत तेज हवा आई है, कुछ आई तो पौधा हिल भी जाता है, थोड़ा सा आगे पीछे हो जाता है। जब वो आगे पीछे होता है तब भी हल्की सी जहाँ पे, जहाँ से वो अपनी जगह छोड़ता है वहाँ थोड़ी सी ब्लीडिंग कर छोड़ देता है, तो मसूड़ों के आसपास थोड़ी ब्लीडिंग होने लगती है। अगर आपका ब्लड प्रेशर कंट्रोल्ड है, डायबिटीज की प्रॉब्लम नहीं है, तो उस केसेस में नॉर्मली ब्लीडिंग बहुत जल्दी रुक जाती है। और सबसे आसान तरीका है हल्का सा उसको साफ पानी से आप उससे कुल्ला करके और उसको बार बार ना करने की जगह आप उसको उंगली से प्रॉपर प्रेशर दें जहां से ब्लीडिंग हो रही होती है। और अगर पॉसिबल है तो कुछ थोड़ा ठंडा जैसे बर्फ या कुछ उसमें रुई वगैरह भिगो के और उसके ऊपर प्रेशर से दबा के रखें अगर पॉसिबल है तो। यही बात बच्चों में भी लागू होती है। जैसे कई बार होता है कि जब उनको चोट लग जाती है, क्योंकि चोट में क्या होता है कि बाहर से जो भी जिस जिस चीज से आपको बॉल से चोट लगी है या जिस भी चीज से चोट लगी, दांतों और उसके बीच में होंठ होते हैं और होंठ बहुत वैस्कुलर होते हैं, तो जैसे लगती एकदम ब्लीड होना शुरू होता है। तो उसमें भी अच्छे से पहले साफ करके साफ पानी से और उसके बाद जोर से प्रेस करके रखें ताकि ब्लीडिंग और बंद हो जाए एंड सब्सिक्वेंटली बंद होने के बाद डॉक्टर के पास जरूर जाएं।
इसमें ठंडा पानी, बर्फ भी इस्तेमाल किया जा सकता किया जा सकता है।
इस्तेमाल किया जा सकता है, क्योंकि बहुत छोटे बच्चे होंगे तो वो तो नहीं, उनको रोक नहीं पाएंगे हम, तो बिल्कुल ठंडा पानी थोड़ी सी रुई से साफ से साफ सा कपड़ा मलमल का लेके और उसको ठंडे को या प्रेस करके उसके ऊपर रखें तो ब्लीडिंग बंद हो जाती है।
जी। हम्म हम्म। रखें। ठीक है। हमारे एक और श्रोता वेट कर रहे हैं फोन लाइन पर। हेलो।
जी नमस्कारम।
जी जी नमस्कार।
हाँ मैं पीपी गौतम बोल रहा हूँ जी मेरठ से।
जी जी बताएं।
मेरा पूछना है कि जो हमारे गाल के अंदर जो दीवार है बक्कल कैविटी, जो हम खाना खाते हैं वो कट जाती है और हमारी जो अक्कल दाढ़ है अगर उसमें कोई मांस का टुकड़ा वगैरह आता है या हमारे दांतों में कीड़े हो जाते हैं तो क्या उससे भी ट्रोमा हो सकता है?
हम्म। हम्म। हाँ, क्यों नहीं हो सकता। अगर आपका अक्ल दाढ़ अगर वो नॉर्मल पोजीशन में नहीं है, साइड में निकल रही है, गाल की तरफ निकल रही है, तो जितनी बार भी आप, क्योंकि हम मुंह को जब बात करने के लिए, थूक निगलने के लिए, खाना खाने के लिए, पानी पीने के लिए, जितनी बार कम से कम 500 बार उसका इस्तेमाल करते हैं, खुलता बंद होता है। और अगर कोई भी चीज पहनी या साइड में उसकी रहती है, अगर पोजीशन भी ठीक नहीं है तो वो बार बार गाल काटेगी वो आप। और मसूड़ों के ऊपर अगर मसूड़ा आ रखा है आखिरी या अक्ल दाढ़ के ऊपर जैसे आप बता रहे हैं, तो I think दिखा देना चाहिए। अगर तो वो हट के नॉर्मल पोजीशन है उसकी तो वो नॉर्मल इरप्ट हो जाएगा, नहीं है तो फिर उसको निकलवाना ठीक रहेगा। कोई भी चीज तीन हफ्ते से ज्यादा अगर लगते जा रही है, चुभते जा रही है, उसको जरूर दिखाएं।
हम्म हम्म।
वहां अगर छाला बन रहा है तो उसको इग्नोर ना करें।
जी जी बिल्कुल। Good afternoon Shalini ma'am ma'am doctor ji, आपसे मिलना और इस प्रोग्राम में शिरकत करना बहुत अच्छा लगता है।
अरे <laughs> लिखने लगे आपने, शायर बना दिया है सबको।
देखिए हमारे श्रोता भी लिखने लगे हैं बिल्कुल। <laughs> इन्होंने सवाल ये पूछा है, मेरा सवाल है कि मसूड़ों से खून आता है, जो कि मैं हमेशा अपने दांतों को साफ रखता हूँ, पर फिर भी इनको ये है कि मेरे दांतों से खून आता है। इन्होंने डॉक्टर को भी दिखाया है और चार महीने पहले दिखाया है, ये लिखा है, और मुझे ब्लड प्रेशर या शुगर भी नहीं है। उम्र है thirty eight years.
हम्म।
Mohammad Imtiaz, Jawahar camp, Kirti Nagar, New Delhi में ये रहते हैं।
हम्म।
तो क्यों आता है मसूड़ों से खून और कोई ट्रॉमा भी नहीं है ऐसे?
नहीं है, ट्रॉमा भी नहीं है इनको।
हम्म
तो दो रीजन हो सकते हैं। एक तो ये है कि जो मसूड़ों के नीचे भी परत जम जाती है जो एक डॉक्टर ही निकाल सकते हैं, फिर उसको सब जिंजाइवल कैलकुलस बोलते हैं, वो सबसे कॉमनेस्ट रीजन है।
हम्म
दूसरा ये होता है कि कई बार हमारे होंठ कॉम्पिटेंट, हम मुंह से खराटे ले रहे होते हैं, तो उस केस में भी हमारे बार बार जो गम्स हैं वो ड्राई होते हैं और वो ब्लीड करना शुरू कर देते हैं। अगर सब जगह से नहीं है, सिर्फ आगे की तरफ से ही है, बारह तेरह चौदह साल का बच्चा भी जो नॉर्मली जो अंगूठा चूस रहा होता है, उनके दांत थोड़े आगे होते हैं, और इन बच्चों में भी ये प्रॉब्लम काफी ज्यादा रहती है कि वो ब्लीडिंग होती रहती है।
अच्छा। हम्म हम्म
तो वो रूल आउट करके I think dentist को दिखाएं। और जैसे मैं हमेशा बताती हूँ कि ऑयल पुलिंग करें, तो ऑयल पुलिंग करने से जनरल हेल्थ इम्प्रूव करने के लिए एप्पल वगैरह का सेवन करें।
हम्म हम्म जनरल हेल्थ इम्प्रूव करनी पड़े। जी।
और जो चीज़ फाइब्रस है, इससे पहले एक श्रोता ने बताया गन्ना चूसते हैं जैसे, <laughs> तो जो भी चीज़ थोड़ी सी फाइब्रस है उसका इस्तेमाल खाएं, उसको दो बार ब्रश करें, जीभ साफ करें, फ्लॉसिंग करें और ऑयल पुलिंग करें।
हम्म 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 हम्म। जी, पर एक बार दिखा भी लें।
एक बार दिखा दें और अपना ट्रीटमेंट जरूर करवा लें।
जी जी। हमारे एक और श्रोता फोन लाइन पर हैं। हेलो।
हेलो नमस्ते जी।
जी नमस्ते।
मैं हरियाणा से रचना देवी बोल रही हूँ।
जी जी बताएं रचना जी।
जी मेरा बच्चा है दस साल का।
हाँ।
हम्म।
उसे पिछली साल दस दस साल में था वो उसे पिछले साल करंट हो गया।
तार से करंट लगा।
हाँ दांत से मुंह छी मुंह से छील रहा था और तार को वो करंट लग गया।
आ, हाँ,
तो उसमें अब उसके ऊपर के और नीचे के दांत गिर चुके हैं दो दो दांत। क्या वो आएंगे या नहीं आएंगे?
अगर तो नहीं, करंट लगने से वो नीचे गिरा था, ज़मीन पे गिरा?
ज़मीन पे मतलब बेहोश पड़ा था कोई पता ही नहीं है।
ओहो अच्छा। तो उसमें ना रचना जी अब जैसे अब जब गिरते हैं बच्चे जब गिरते हैं तो हमेशा ये होता है कि हम हमेशा यही सलाह देते हैं घर में जो भी है उनको बच्चों को देख रहे हैं या स्कूल में भी टीचर्स जो होती हैं कि जैसे दांत अगर पूरा गिर जाता है सॉकेट में से बाहर आ जाता है पूरा क्योंकि दस साल का मतलब उसके दांत परमानेंट थे।
हम्म हम्म हम्म।
नॉर्मली छह सात साल में परमानेंट दांत आ जाते हैं। और अगर जैसे करंट लगा और वो गिर गया तो दांत भी उसके वहीं बाहर गिर गए होंगे चोट लगने की वजह से जिस
तुरंत नहीं गिरे जी अब गिर रहे हैं वो।
अच्छा अब गिर रहे हैं। अगर अभी गिर रहे हैं तो फिर तो आ जाएँगे नीचे से परमानेंट होने चाहिए उसके पर आप एक बार एक्सरे करवा के डॉक्टर को दिखा दें।
हाँ।
हाँ अगर मसूड़े बहुत ज़्यादा ऊपर कई बार होते हैं कि वो भी काफ़ी ज़्यादा प्रिवेंट करते हैं वो आने नहीं देते हैं तो मसूड़ों को काट के भी जगह बना देते हैं।
मुँह की क्या जी मुँह की तरफ़ से नहीं गिरा वो सीधा गिरा था।
अच्छा अच्छा ठीक है कोई बात नहीं है।
मुँह की तरफ़ से नहीं गिरा।
तो एक बार डॉक्टर को दिखा के और इवेल्युएशन करवा लें आप एक बार ना एक्सरे करके देख लेंगे कि नीचे कहाँ तक दांत हैं उसके।
जी बहुत बहुत धन्यवाद। एक और श्रोता हेलो।
नमस्कार जी।
जी नमस्कार। कौन बोल रहे हैं? कहाँ से बोल रहे हैं?
मैं यामीन भाई रेडियो वाला किरोड़ी लोनी जिला गाजीपुर।
जी जी। जी जी स्वागत है कार्यक्रम में।
हम्म, जी मैम मैं ये जानना चाह रहा हूँ मैम से कि हमारे एक छोटा बच्चा है आठ साल लगभग उसकी उम्र है।
प्रश्न करें। हम्म।
वो नल पे उसका मुँह लग गया था उसका एक दांत सामने वाला काला हो गया है।
हम्म।
अब वो ऐसे ही रहेगा या उसकी जगह दूसरा आ जाएगा?
जैसे बता रहे हैं बिल्कुल ये कई बार हो जाता है कि नल से ट्रॉमा हो जाता है।
हम्म हम्म। हाँ जी।
तो इस केस में अगर काला हो गया तो ट्रीटमेंट करवाना बहुत ज़रूरी है जैसे हमने पहले भी केस में डिस्कस किया है और वो अपने आप तो ठीक नहीं होगा।
हम्म। जी जी। तो इसका क्या ट्रीटमेंट रहता है?
अगर तो दूध का दांत है तो हम नॉर्मली उसको थोड़ा सा वेट एंड वॉच करते हैं ताकि नीचे के परमानेंट दांत में कोई इफ़ेक्ट ना आए।
हम्म।
अगर नहीं हो रहा है तो वो अपने आप ही दांत निकल के नया दांत आ जाता है।
अच्छा।
बट अगर इन्फेक्शन हो रहा है, सूजन आ रही है, अंदर से पस निकल रही है तो उस केस में हम ये दूध के दांत को निकाल देते हैं या उसका रूट कैनाल अगर परमानेंट दांत था फिर उसका ट्रीटमेंट करना ज़रूरी है।
हम्म हम्म। और अगर परमानेंट दांत था तो?
वो चाहे उसकी पल्पोटमी बोलते हैं हम उसको या फिर रूट कैनाल ट्रीटमेंट बोलते हैं डिपेंडिंग कि उसकी जड़ के ऊपर जो जब जड़ क्लोज होती है सबसे ऊपर जहाँ पे एपेक्स होता है सबसे ऊपर की जो चोंच होती है जड़ की वो कितनी बनी है किस एज में चोट लगी है कितना इम्पैक्ट था उस चोट का।
हम्म हम्म हम्म। हम्म हम्म।
तो उस पर डिपेंड करता है और अकॉर्डिंगली फिर ट्रीटमेंट किया जाता है।
तो केस टू केस होता है ये।
केस टू केस करता है क्योंकि हमारे दांत की जड़ जैसे छोटी रह गई आप पौधे की भी जड़ छोटी होगी तो क्या होगा थोड़ा सा भी लगेगा तो गिर जाएगा।
हम्म। हाँ।
तो वो मज़बूत नहीं रहता वो दांत फिर। तो हमारी कोशिश पूरी यही रहती है कि पूरी जड़ का फॉर्मेशन होना चाहिए और उस केस में जैसी भी जो ज़रूरत हो तो उस हिसाब से ट्रीटमेंट करना ज़रूरी है।
हम्म हम्म हम्म। जी। तो बहुत सी जानकारी आज हमें इस कार्यक्रम में मिल रही है और आप भी अगर प्रश्न करना चाहें तो ज़रूर हमारे साथ जुड़ सकते हैं। Two three four two one zero eight zero, two three four two one zero eight two पर हमें कॉल कर सकते हैं। सुनते रहिए रेडियो डॉक्टर।
आप सुन रहे हैं विशेष फ़ोन इन कार्यक्रम रेडियो डॉक्टर।
आप सुन रहे कार्यक्रम रेडियो डॉक्टर अपनी दोस्त शालिनी मित्तल के साथ और आज हम बात कर रहे हैं ट्रॉमा एंड ओरल केयर पर। और हमारे एक श्रोता वेट कर रहे हैं फ़ोन लाइन पर। मैसेजेस भी बहुत हैं पर इस फ़ोन कॉल के बाद हम मैसेजेस लेते हैं।
हम्म।
हेलो।
हेलो मैम नमस्कार मैम।
जी जी नमस्कार।
मैं संजय आलम बोल रहा हूँ मैम बटला हाउस से।
जी जी संजय जी बताएँ।
मुझे एक बात पूछना है मैम जैसे एक मेरा लड़का है आठ साल का तो उसके दोनों दोनों ऊपर वाले दांत के बीच में गैप है मैम तो वो सही होगा क्या?
हम्म हम्म।
हाँ संजय जी इसको इस स्टेज को हम अकली डकलिंग स्टेज बोलते हैं।
हाँ जी मैम।
और इसमें जब हमारा ये साइड का जो कैनाइन दांत होता है जो सबसे मतलब मोटा नुकीला दांत होता है जो होंठ के आसपास निकलता है कॉर्नर ऑफ़ the mouth में तो जब वो निकलना निकलता है तो वो अपने आप अपनी जगह पूरी बना लेता है वो सब चीज़ों को ढक देगा बंद कर देगा वो।
हाँ जी हाँ जी हाँ जी। अच्छा और एक बात मैम जो उसी लड़के का जैसे एक बार गिर गया था तो उसका हो जब गिर गया था तो उसके बाद हम टाँकी लगाए थे होंठ में तो ऊपर वाले होंठ थोड़ा सूजा हुआ है तो उसका क्या मैम उसका ऑपरेशन हो सकता है?
हाँ।
वैसे सूजा हुआ है ही।
अच्छा तो अगर वो सूजा हुआ है तो आप थोड़ा सा जैसे बादाम का तेल या वो लेके उसकी हल्की सी मालिश करें वहाँ पर तो नॉर्मली वो ठीक हो जाना चाहिए।
तो नहीं मैम तो वो जैसे बचपन में गिरा था अभी तकरीबन
बचपन में गिरा था तो वो बहुत ज़रूरी है कि उसके अंदर कुछ है तो नहीं कोई लकड़ी की फांस या कोई टुकड़ा दांत का टूटा हुआ वैसा कुछ तो नहीं रहा ना अंदर?
नहीं वो वो बच्चा बच्चा जो छत से गिरा था तो आँगन में गिरा उस कुछ नहीं था मगर वो डॉक्टर बोला कि टाँकी लगाना हुआ टाँकी लगाए लगभग बारह तेरह साल हो गए तो वैसे सूजा हुआ है ही वो हल्का सा।
हाँ। हम्म तो एक बार दिखा देना ठीक रहेगा या तो किसी डेंटिस्ट को दिखा दें या किसी प्लास्टिक सर्जन को एक बार दिखा देंगे तो अगर वो देख लेंगे कि क्यों क्या रीजन है कैलस फॉर्मेशन है कि क्या है वहाँ पे तो वो उस हिसाब से ट्रीटमेंट हो जाएगा फिर।
ठीक है थैंक you ma'am.
जी।
जी बहुत बहुत धन्यवाद प्रश्न करने के लिए। और मैसेज भेजा है उदय जी ने औरंगाबाद बिहार से लिख रहे हैं कि मेरा एक पंद्रह महीने का बेबी है उसके आगे के ऊपर वाले दो टीथ जिनको कटिंग टीथ कहते हैं उनके बीच में बहुत गैप है जो अब धीरे धीरे कम हो रहा है।
हम्म।
क्या उसके टीथ का गैप अपने आप ठीक हो जाएगा या मुझे कुछ ट्रीटमेंट करवाना चाहिए?
हम्म।
हम्म।
तो अपने आप हो जाएगा वो फिर क्योंकि ये तो दूध के दांत छोटे होते हैं जब हमारे परमानेंट दांत निकलते हैं तो वो थोड़े बड़े होते हैं फेस के साइज़ के हिसाब से हमारे जॉ के हिसाब से उसको हम कितना यूज़ करते हैं।
हम्म। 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 अच्छा हाँ। हम्म। लेकिन अच्छी बात है ना कि लोग कितना अवेयर हैं और देखिए है ना बहुत अच्छी बात है।
हाँ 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 बिल्कुल बिल्कुल बहुत अच्छी बात है। बस उसको रेगुलरली ब्रश करवाओ अपना दो बार है ना और उसके दांत हेल्दी रखो।
हाँ ठीक है। जी thank you Uday ji. और ये हमें प्रश्न लिखकर भेजा है लिखने वाले हैं मनदीप रोहतक से। लिख रहे हैं कि हम ही जनरल ये मैं बाद में लेना चाह रही थी पर इनका प्रश्न आ गया है कि हम गम्स को कैसे स्ट्रॉन्ग रख सकते हैं नेचुरल इंग्रेडिएंट्स के साथ या क्या खाएँ?
हम्म।
खान पान का क्या ऐसा रखें कि जिससे हमारे गम्स हेल्दी रहें?
हम्म। बिल्कुल। सबसे इम्पोर्टेंट तो ये है कि जितने भी ब्रेवरेजेस हैं जिससे हमें जैसे आ, सोडा वाले ड्रिंक्स होते हैं तो उसको कम सेवन करें जितना हम रिफाइंड फ़ूड है बर्गर्स हैं ये सब हैं उसको थोड़ा कम करें चॉकलेट्स कम लें चिप्स का कम इस्तेमाल करें।
हम्म
और मीठा भी खाते हैं तो उसको खाने के बीच में खाएँ अगर लेना भी है तो। दो बार ब्रश करना ज़रूरी है।
हम्म।
ब्रश करने के बाद सिंपल है जीभ साफ़ करना ज़रूरी है और जीभ के साथ साथ उंगली लेके उंगली से मसूड़ों पे मालिश करना बहुत ज़रूरी है। मैं हमेशा बताती हूँ कि डेढ़ चम्मच तिल का तेल या वर्जिन कोकोनट ऑयल लेके ऑयल पुलिंग करें।
हम्म
आगे पीछे आगे पीछे मुँह में घुमाएँ और कोशिश करें दस मिनट से पंद्रह मिनट तक लेके जाने की उसको।
हम्म।
आपके गम्स हमेशा हेल्दी रहेंगे। जहाँ तक खाने की बात है वो जो भी सीजनल फ्रूट्स हैं हमारे उसका इस्तेमाल करें। कोशिश करें आंवला या नींबू पानी का एक नींबू या आंवला का इस्तेमाल करने का क्योंकि उसमें विटामिन सी होता है। और इसके अलावा ग्रीन वेजिटेबल्स हैं फ्रूट्स हैं। तो I think एक बैलेंस्ड वो रहता है।
जी।
कैल्शियम है जब फॉर्मेटिव स्टेजेस होते हैं तो उसमें हम रेकमेंड करते हैं कैल्शियम का इंटेक प्रॉपर हो नॉर्मली तो चाहे बादाम के फॉर्म में या चाहे दूध दूध प्रोडक्ट्स कर्ड के फॉर्म में बनाना है ये सब चीज़ों में तो एम्प्टी कैल्शियम होता है।
हम्म। हम्म। जी तो खाने पर अगर ध्यान आप दे रहे हैं तो फिर दांत स्वस्थ रहेंगे।
तो खाने पे ध्यान रहे हैं। बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल।
जी। जी, मनोहर लाल गांधी लिख रहे हैं चाणक्य चौक गाजियाबाद से कि दांतों का रंग रूप बदलना किस कारण से होता है? जैसे कभी कभी हम देखते हैं कुछ लोगों के दांत बहुत पीले होते हैं, है ना, और कब पहले नहीं होते हैं पर धीरे धीरे हो जाते हैं।
हम्म हम्म हम्म
मुझे ऐसा ही लगता है इनका प्रश्न इसी से संबंधित है और इसका उपचार कैसे किया जाता है। दूसरा ये पूछ रहे हैं कि दांतों से संबंधित बीमारी उत्पन्न होने से क्या हमारे दिमाग पर भी इसका दुष्प्रभाव पड़ता है।
हम्म
नमस्कार शालिनी मित्तल जी और डॉक्टर साहब को भी मेरा नमस्कार और वेरी नाइस शो ये लिख रहे हैं।
हम्म। <laughs> नमस्कार आपका सवाल भी बहुत अच्छे हैं।
Thank you so much for listening.
तो आपने जो पहले पूछा है कि उसका कलर बदल रहे हैं या रंग बदल रहे हैं, दो रीज़न हो सकते हैं सबसे कॉमन जो है।
Hmm hmm
एक तो ये है कि जैसे कुछ हम एंटीबायोटिक्स होती है जो बच्चों में हम रेकमेंड नहीं करते हैं, अब तो वैसे नहीं दी जाती, पहले दी जाती थी।
hmm hmm
आ, तो अगर उसका इस्तेमाल किया जाता है तो जैसे जैसे बच्चा बनते जाता है तो या उसके दांत बन रहे होते हैं तो वो वो एंटीबायोटिक उन दांतों में जाती है और वो वो दांत को डिस्कलर करती है।
hmm
दूसरा है जैसे कुछ हरियाणा की बेल्ट है या जहाँ पे आपका ग्राउंड वाटर बहुत ज़्यादा उसमें फ्लोराइड कंटेंट बहुत है तो ये फ्लोराइड जाके भी डिपॉजिट होता है और ये येलोपन और कालापन नेचुरली दांतों के ऊपर उसके धब्बे दिखाने दिखने शुरू हो जाते हैं।
अच्छा हम्म हम्म अच्छा हम्म हम्म
और तीसरा सबसे कॉमनेस्ट रीज़न वो है कि हम सोचते हैं कि हम जब बहुत ज़्यादा ब्रश करेंगे ना तो दांत हमारे वाइट होंगे।
हम्म अच्छा हम्म
ऐसा नहीं है, वो वो इनफैक्ट उसका हार्मफुल इफ़ेक्ट होना शुरू हो जाता है। तो बहुत सॉफ्ट ब्रश लेना चाहिए और अगर पानी से हमारा ब्रश सुबह हार्ड भी हो जाता है, हल्का से गुनगुने पानी में उसको पहले डिप करके रख लें ग्लास के अंदर पानी डाल के, ताकि वो सॉफ्ट हो जाए उसके ब्रिसल्स। आठ हफ़्ते में नॉर्मली उसको चेंज कर दो, आठ से दस हफ़्ते के अंदर। और कोई भी नॉर्मल जो F D I approved toothpaste हैं उसके साथ में हम दो बार ब्रश करें और अच्छी तरह सारे सतहों पे ब्रश करना होता है, बट कोशिश करें कि बहुत देर तक ब्रश ना करें।
अच्छा।
नॉर्मली अगर राइट हैंड से ब्रश कर रहे हैं तो ऑटोमेटिकली लेफ्ट साइड हमारा बहुत बार बार जाता है ब्रश वहाँ पे, और फिर मसूड़े जहाँ पे दांत और मसूड़ों का कॉम्बिनेशन होता है वो जगह पे कटते जाता है।
हम्म हम्म हम्म।
तो ये भी एक रीज़न है कि हमारे दांत फिर पीले होने शुरू, क्योंकि नीचे का डेंटिन लेयर जैसे ऊपर आएगा, ऊपर की परत हट जाएगी तो नीचे का डेंटिन लेयर दिखना शुरू हो जाता है जो पीला है, तो फिर वो एक रीज़न है,
हम्म। अच्छा, पीला है। और कई बार डॉक्टर साहब ऐसा भी होता है कि कोई बहुत स्मोक करे या अल्कोहल का सेवन करे तो वो रीजन भी होता है।
वो तो रीज़न है ही है, बिल्कुल बिल्कुल।
जी।
स्मोकिंग है, टबैको च्यूइंग है, उससे मेलानोसिस हो जाता है मुंह के अंदर।
हम्म हम्म। तो उसके कारण भी हो सकता है। एक दूसरा इनका ये प्रश्न था कि क्या इससे दिमाग में भी कुछ असर होता है कि अगर दांतों से कोई बीमारी उत्पन्न हो रही है तो हमारा क्या मेंटल लेवल पर भी ये कुछ प्रॉब्लम्स कर सकते हैं?
हम्म। हाँ, अब देखो ना, अब कोई भी चीज़ अगर दांत के अंदर आपको नहीं तकलीफ देते जा रही है तो आप कंसंट्रेट नहीं कर पाओगे।
हम्म।
एक बच्चे का, जिसका मैं बात, जिस बच्चे की बात कर रही हूँ, उसका अब वो वो चाहे उसको ट्रीटमेंट कर रहे हैं, but she can not focus on a studies कि मुझे एग्जाम नहीं देना।
हम्म।
There is a immense psychological impact.
हम्म।
आपके दांतों में स्वस्थ नहीं होंगे तो डेफिनेटली it affects.
हम्म।
दूसरा ये है कि मसूड़े अगर नहीं है साथ में तो जो बैक्टीरिया है वो भी हमारे ब्लड के थ्रू सर्कुलेट होते हैं, Because वो ब्लड में चले जाते हैं सल्कस के थ्रू, गम्स और दांत के बीच में जो जगह होती है उससे खून में चले जाते हैं वो बैक्टीरिया भी, और वो घूमना शुरू कर देते हैं।
हम्म।
तो it can have an impact at the same time. Heart पे होता है, डायबिटीज अनकंट्रोल रहना और बीमारियों का जो लोड, जिसका बच्चा प्रेग्नेंट वुमेन होती है तो उसका लो टर्म बेबी होता है, मतलब तो ये सारे उसके कॉन्सिक्वेंसेस रहते हैं, तो definitely it has an impact.
हम्म। हम्म। जी। और वैसे भी हम कई कार्यक्रमों में अपने बता चुके हैं कि ओरल केयर की अगर जो है हम ना करें तो हमारे शरीर के विभिन्न जो ऑर्गन्स हैं वो काफ़ी इफेक्ट हो सकते हैं। तो वो हमने अपने पुराने कार्यक्रमों में इस पे चर्चा काफ़ी की है विस्तार से।
बिल्कुल।
हितेन सोलंकी जी हमें लिख रहे हैं कि उनका बच्चा जो है दस साल का है, उसकी आगे के दो दांत टूट गए आधे आधे जब वो खेल रहा था।
हम्म हम्म हम्म
इन्होंने लिखा है ब्रोकन इनटू हाफ एंड उनको उन्होंने रूट कैनाल ट्रीटमेंट से करवा दिया, ठीक, बट एक दांत की फीलिंग अब निकल रही है, तो क्या कोई परमानेंट सॉल्यूशन है इनको?
हम्म। बिल्कुल, इसके ऊपर I think what they should do is कि डेंटिस्ट के पास जाके दोबारा से अपनी फिलिंग करवाएं, क्योंकि हम नहीं चाहते कि दोबारा से जो रूट कैनाल किया हुआ है वो खुलने के बाद में, क्योंकि वापस जो कीटाणु है वो उसके अंदर जाके फिर अंदर के जो हड्डी है उसको इन्फेक्शन कर देंगे, वो फिर सूजन आनी शुरू हो जाएगी, फिर आगे आगे कॉम्प्लिकेशंस हो जाते हैं, पानी की रसौली बनना, ये वो सारे कॉम्प्लिकेशंस ग्रेजुअली बनने शुरू होते हैं।
हम्म। हम्म हम्म।
तो उसको प्रिवेंट करने के लिए उसको सील करना बहुत जरूरी है ताकि ओरल कैविटी से कोई भी तरह का हमारे कीटाणु उसमें अंदर सीप ना करें।
अच्छा।
और जो टूटे टूटे दांत हैं वो उसको आजकल तो बहुत मटेरियल्स आ गए हैं डिपेंडिंग अपॉन it, तो एक टेम्परेरी क्राउन या टेम्परेरी बिल्टअप करवा सकते हैं जब बच्चा थोड़ा सा बड़ा और रूट्स पूरी बन जाएँगी उसकी, एक्सरे में देख सकते हैं, फिर उस पर परमानेंट एक क्राउन लगवा सकते हैं, उसका परमानेंट ट्रीटमेंट हो सकता है।
ठीक है। तो अभी तो सबसे पहले इनको जाकर फिलिंग दोबारा करानी ही पड़ेगी।
फिलिंग अपनी दोबारा ज़रूर करवाएँ वो।
जी। अ, फोन लाइन पर हमारे श्रोता हैं। हेलो।
हाँ जी नमस्कार मैडम जी।
जी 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 नमस्कार।
जी मैं दिल्ली से दिल्ली से रघुनाथ सिंह बोल रहा हूँ। डॉक्टर साहब मेरा उम्र है पचहत्तर साल और दो तीन दांत जो है वो कीड़े खा के और टूट गया है और खाना उना खाने में डॉक्टर साहब मुझे बहुत परेशानी होती है इसके लिए क्या किया जाए?
उसको निकलवा दो, कीड़े खा के टूट गए हैं ना, क्योंकि कीड़े खाने के बाद टूटी हुई जड़ों के अंदर आप जब भी खाना खा रहे हो तो खाना उसके अंदर फिर पनपता रहेगा, कीड़ा कीड़े बैक्टीरिया पनपते रहेंगे, तो आपकी तंदुरुस्त जो आपका पेट का पाचन है और मुँह से दुर्गंध है, ये सारी चीज़ों में फिर वो तकलीफ देने लगेगा आपको, और कोई बीमारी तो उसकी भी फिर तकलीफ बढ़ा देता है वो, है ना, तो उसको निकलवा दीजिएगा, बेटर बेहतर रहेगा।
हाँ जी। जी। अच्छा अच्छा अच्छा
जी। और फिर दांत भी चुभता रह, टूटा हुआ दांत चुभता रहता है, कभी जीभ में चुभेगा, कभी गाल में चुभेगा, छाला बन गया तो उसको ठीक करना भी फिर दिक्कत आ जाती है, तो बेटर है पहले ही उसको निकाल दिया जाए।
जी जी। जी। Thank you.
ठीक है, बहुत बहुत धन्यवाद। और सभी प्रश्नों के जवाब हमारे डॉक्टर साहब दे रही हैं। नमस्कार डॉक्टर मैडम और शालिनी मैडम, ये अहमदाबाद से हमें लिखकर भेज रही हैं ललित भाटिया। ललित भाटिया जी स्वागत। 65 इयर्स इनकी एज है और ये लिख रहे हैं कि नए विषय लाने के लिए धन्यवाद, जानकारी अच्छी है। अ, मेरा एक अकस्मात हुआ था, इन्होंने लिखा है कोमा में रहा दो दिन, उसमें भी कुछ ऐसा हो सकता है, ऐसा कुछ इन्होंने प्रश्न किया है, कुछ अधूरा सा मुझे लग रहा है, लेकिन ये अच्छा लग रहा है कि ये हमारे साथ जुड़े हैं और कार्यक्रम को सुन रहे हैं।
हम्म। बिल्कुल बिल्कुल।
तो एक प्रश्न मेरा है डॉक्टर साहब यहाँ पर कि जैसे आपने बताया, एक केस भी आपने बताया कि दांत टूट गया, पूरी तरह से निकल गया, या हमारे कुछ श्रोताओं ने लिखकर भेजा कि हमारा बच्चा गिरा और उसका दांत निकल गया, तो एक तो आपने बताया फर्स्ट एड क्या देना है, है ना, उसके अलावा अगर वो दांत डॉक्टर के पास पहुँचते हैं तो क्या वो दांत लेकर जाएँ उनके पास तो वो लग सकता है, और कैसे लेके जाएँ?
हम्म हम्म। हम्म हम्म। हम्म। बिल्कुल। अब देखो, जैसे मैं जिस बच्चे की बात कर रही थी कि जो चौदह साल की लड़की थी, जो जिस वो स्टेज पे जिस पे लग गिर गई वो, उसकी मदर मुझे दस बजे रात को फ़ोन कर रही हैं।
हम्म हम्म। हाँ जी। हम्म हम्म।
अगर वो जब ट्रॉमा हुआ था, फॉर एग्जांपल अगर दो बजे हुआ या एक बजे हुआ है दोपहर को, तो हम उस उसी टूथ को लेके हम उसको रीइम्प्लांट कर सकते थे।
कितने समय तक लगा सकते हैं?
तो नॉर्मली हम रेकमेंड करते हैं कि सिक्सटी मिनट्स के अंदर, जैसे कई बार होता है कि गिर जाते हैं मोटरसाइकिल से, स्कूटर से, ट्रॉमा से कुछ भी होता है, दांत पूरा ही निकल गया आपका, या टूटा हुआ दांत भी रह गया आपका, बाहर गिरा हुआ है, तो रेकमेंड हम करते हैं कि हमेशा उसको उठा लो।
अच्छा। हम्म। हाँ जी। हम्म। हम्म हम्म। अच्छा।
अच्छा, ये जब दांत पूरा ही निकल जाता है, जिसको हम एवल्स टूथ बोलते हैं, तो उसको जड़ की तरफ से नहीं पकड़ना है, उसको जहाँ पे जो बाहर का पोर्शन हमारा पोर्शन होता है दांत का, वहाँ से उसको आराम से पकड़ें और उसको बिल्कुल जेंटल पानी में उसको धो लें, ताकि उसके ऊपर जो लगा हुआ जो भी कंकड़ पत्थर जो भी है, लेकिन रुमाल से नहीं पोंछना है उसको।
हम्म हम्म। बाहर का पोर्शन है। हाँ हाँ। हम्म हम्म। हम्म। हम्म।
जब हम उसको रुमाल से नहीं पहुँचते और उसको सड, उसको जहाँ से क्राउन है उसको पकड़ने के बाद में and we just put it in या तो कच्चा दूध ले लें उसमें डाल दें अवेलेबल है नहीं है तो नॉर्मल सलाइन होता है उसमें डाल दें उसको।
हम्म। हम्म। हम्म।
और अगर नहीं है वो भी तो we normally recommend कि सलाइवा पेशेंट का जैसे छोटे बच्चे तो नहीं डाल सकते सलाइवा में बट जैसे कोई बड़े हैं तो वो अपने ही गाल के अंदर उस दांत को रख लें और इमीडिएटली डॉक्टर के पास चले जाएँ।
अच्छा।
तो what we do is कि उसको जब इस तरह के जिसको हमने पोंछा नहीं
आपने बताया प्लेन वाटर, सलाइन वाटर या सलाइवा?
हाँ सल, सल, मिल्क मिल्क होना चाहिए क्योंकि मिल्क का जो पीएच है वो जो क्योंकि दांत के ऊपर हमारे फाइबर्स होते हैं और ये फाइबर से जड़ों में जुड़ा होता है जो हमारी हड्डी है उसमें वो जुड़ा होता है और ये फाइबर्स जड़ों पे होते हैं।
मिल्क। हाँ। हम्म हम्म। हम्म। हम्म।
छोटे छोटे फाइबर्स होते हैं जिसको हम आ, मतलब अलग अलग तरह के होते हैं।
हम्म।
तो अगर हम उसको पोंछ देंगे तो फिर दोबारा से ब्लड सर्कुलेशन नहीं बन पाएगा उसमें। इसीलिए हम कहते हैं कि उसको पोंछो मत।
हम्म।
नॉर्मली क्या होता है कि वो आते भी हैं लेकर दांत लेकर भी आते हैं तो वो क्या करते हैं अच्छी तरह से उसको पोंछ पांच के लाते हैं।
अच्छा हाँ जी।
तो वैसे ना करके कटोरी ले लें कुछ भी ले लें उसमें डाल दें उसमें दूध डाल लें।
हम्म हम्म।
अगर कच्चा दूध अवेलेबल है तो वो डाल दें उसके अंदर। नहीं है तो सलाइन उबला हुआ पानी उसके अंदर एक चम्मच मतलब आधा लीटर पानी हुआ फॉर एग्ज़ाम्पल तो उसमें एक चम्मच बड़ा चम्मच उसके अंदर नमक डाल के और वो वाले सॉल्यूशन में दांत को डाल के ले आए।
अच्छा।
अगर कोई नहीं है तो थूक में डाल के लेकर आए।
हम्म हम्म हम्म।
तो उससे जो वायबल रहेंगे। तो जब वो लेकर आते हैं तो हम उसको इमीडिएटली उसको इम्प्लांट करके डेंटिस्ट के पास जाएँगे और उसको हम वहाँ पे पोजीशन कर देते और वो दांत फिर ग्रो कर जाता है।
हम्म। ग्रो कर जाता है। अच्छा तो ऐसे केस में रूट कैनाल की ज़रूरत नहीं पड़ती?
मतलब फिर हम उसको फॉलो अप में रखते हैं।
अच्छा।
अगर तो क्योंकि हर चीज़ को कॉम्प्लिकेशन तो नहीं हो रहा है आगे आगे तो टू वीक्स में सिक्स वीक्स में थ्री मंथ्स में six months one year follow up continuous रखते हैं और उसको एग्जामिन करते रहते हैं।
हम्म हम्म हम्म। हम्म। जी।
नॉर्मल हो गए तो कुछ करने की ज़रूरत नहीं अगर लगता है जरा सा भी जैसे डिस्कलर हो रहा है कुछ हो रहा है तो वाइटैलिटी नहीं है तो हम उसका रूट कैनाल कर देते हैं।
ठीक है। हम्म हम्म। अच्छा और ये हाँ।
बियॉन्ड सिक्सटी मिनट्स भी होता है फिर भी लेकर आ जाइए उसको उसका उसके अलग अलग मैनेजमेंट है।
लेके आ सकते हैं। और जैसा आपने बताया पूरा दांत निकल गया, अगर ऐसा है कि आधा दांत निकला कि दांत मिल गया हाँ।
आधा भी निकला है। हाँ तो मिल गया है तो टूटा हुआ दांत अगर पॉसिबल होता तो हम उसी को जोड़ देते हैं उसी को जोड़ देते हैं।
उसी को जोड़ देते हैं। तो ये बहुत ध्यान रखने वाली बात है, क्योंकि हमारे जो सुनने वाले इस कार्यक्रम को सुन रहे हैं, क्योंकि इस तरह के एक्सीडेंट्स बहुत कॉमन हैं, होते रहते हैं, पर आप ध्यान रखें जो ये बात आपने बताई।
We use the material बिल्कुल। एंड स्पेशली स्कूल्स में बहुत ज़रूरी है क्योंकि बच्चा का ट्रॉमा स्कूल में सबसे ज़्यादा होता है।
हम्म।
तो वो इंस्टेड कि वो बिल्कुल उसको इग्नोर करके कर दें तो पेरेंट्स को भी एक बार बच्चे को सेंसिटाइज कर देना चाहिए कि कभी भी ऐसा होता है तो उसको लेकर आ जाएँ।
हम्म हम्म हम्म। जी। हम्म। हमारे एक श्रोता वेट कर रहे हैं फ़ोन लाइन पर।
जी।
हेलो।
हेलो।
जी। हाँ, आप अपना प्रश्न करें, नाम बता दें कहाँ से बोल रहे हैं आप।
हेलो। मैं मोहम्मद इम्तियाज़ बोल रहा हूँ। मैम ये मैं पूछना चाह रहा था कि जैसे कि आपने अभी बताया था मेरे उसके बारे में कि मसूड़े हाँ जी नहीं उसमें ये पूछना है कि
जी। हाँ, आपका प्रश्न लिया था हमने। जी।
चार महीने पहले मैंने दांतों की सफ़ाई करवाया था तो मगर वो एक महीने तक ठीक रहा।
हम्म।
उन्होंने बोले कि सफ़ाई कर देते हैं आपके मसूड़ों से खून निकलना बंद हो जाएगा। फिर उसके बाद फिर ब्लीडिंग होना चालू हो गया और ये लगभग हमेशा ही होता है ये।
इसका जवाब तो डॉक्टर साहब ने दिया था आपके प्रश्न का, फिर थोड़ा शॉर्ट में बता दें क्योंकि बहुत सारे मैसेजेस हैं हमारे पास।
हाँ तो I think इसको चेक कर लें आप दोबारा से ब्रश की अपनी टेक्निक बदल दें है ना? नहीं है तो ऑटोमेटिक ब्रश लेके उसको यूज़ करना शुरू करो आप फिर अगर ऐसा लगता है दो बार और हर कुछ भी खाने के बाद कुल्ला करें और उंगली से मालिश करें मसूड़ों पे फ़र्क पड़ जाएगा आपको।
बहुत बहुत धन्यवाद। नमस्ते जी, बहुत अच्छी जानकारी दे रही हैं। पहले तो दांत सही रहता है, फिर दांत टेढ़े मेढ़े क्यों निकलते हैं, क्या सावधानी बरतें? मेरा नाम दिव्या मौर्य है, जायसी गांव, नंददेवयापुर, जिला अमेठी, यूपी से। धन्यवाद। ये लिखकर भेज रही हैं।
हम्म।
तो मुझे लगता है दूध के दांत सही हैं और फिर बाद में ऐसा आप समझिए इन्होंने क्या प्रश्न किया है।
हाँ बिल्कुल बिल्कुल। होता ये है कि जब दांत तो बड़े अच्छे खूबसूरत लगते हैं लेकिन जैसे बड़े एडल्ट निकलते हैं तो उसमें कई रीजन होता है।
जी हाँ।
जॉ का साइज़ छोटा होगा दांत अट्ठाईस दांत निकलने हैं और हेरिडिटरी आपका साइज़ छोटा है तो वो नॉर्मली माल ऑक्लूजन हो जाता है।
हम्म। जी।
कई दांत होते हैं कि छोटे छोटे दांत इम्पैक्टेड भी रहते हैं हड्डी में ही रहते हैं तो तब भी वो नहीं निकल पाते हैं तब भी टेढ़ा।
हम्म।
और सबसे कॉमनेस्ट है जब बच्चे क्या होते हैं जब छोटे होते हैं ना तो वो अंगूठा चूस रहे होते हैं या फिर रोने लगते हैं तो हम उनको चूसनी सी दे देते हैं वो क्या बोलते हैं जो भी सक्कर सा होता है वो दे देते हैं और डाल के मुँह में पड़े रहने देते हैं।
तो हम्म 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 हम्म। तो वो तो हार्मफुल ही होता होगा।
वो हार्मफुल होगा तो जैसे वो डालते रहेंगे तो वो धीरे धीरे दांत आगे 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 मूव करने शुरू हो जाते हैं वो स्पेस बन जाती है वो और फिर वो माल ऑक्लूजन हो जाता है वो।
हम्म। स्पेस हम्म। जी जी। प्रकाश चंद्र जी हमें धन्यवाद दे रहे हैं, रोहिणी दिल्ली से लिख रहे हैं, शालिनी मैडम एंड डॉक्टर साहब thanks for very informative programme, thanks to AIR for radio doctor. आपको भी बहुत Thanks Prakash ji की आप कार्यक्रम को सुन रहे हैं।
हम्म।
और हमें जहांगीर पूरी दिल्ली से फिरोज जी ने हमें एक्सरे की फोटो भेजी है, तो मैं आपको कहना चाहूंगी आप बड़ा मुश्किल है इससे डॉक्टर साहब को हम दिखा नहीं पाएंगे, अगर कोई प्रश्न है तो आप जरूर भेजें।
हम्म।
और बड्डूपुर अंबेडकर नगर यूपी से अनिल यादव लिख रहे हैं कि यदि किसी बच्चे का दूध का दांत गिरने से टूट जाए तो क्या वो दोबारा ग्रो करेगा?
बिल्कुल, अगर गिरने से टूटता है तो उस पर देखना चाहिए कि उसका इम्पैक्ट कैसा है नीचे के उसमें, नीचे के परमानेंट टूथ पे।
हम्म।
नॉर्मली तो ग्रो कर जाता है लेकिन उसकी जो एज है उसमें अगर वो नहीं ग्रो कर रहा है तो डॉक्टर को दिखाना ज़रूरी है।
हम्म। जी, और भी बहुत सारे मैसेज आ चुके हैं। टूथपेस्ट के बारे में भी जानकारी पूछी है हमारे श्रोता ने, साथ ही technicalities of toothpaste to and buying, तो आपने थोड़ा सा तो जानकारी दी है।
हम्म, हम्म, हम्म।
Good afternoon to both of you, my question is how we can get rid from blackness in teeth and what is the reason behind it. Pranshu लिख रहे हैं दिल्ली से, तो थोड़ा सा तो ये बताया था।
प्रांशु हाँ मतलब ये होता है कि या तो फिर बहुत ज़्यादा कॉफ़ी पी रहे हैं चाय पी रहे हैं और या सिगरेट्स यूज़ कर रहे हैं फॉर एग्जांपल नहीं कर रहे हैं तो नॉर्मली सलाइवरी स्टेन्स होते हैं।
हम्म। हम्म
तो बेस्ट है कि कुछ भी अगर कॉफ़ी का सेवन ज़्यादा करो तो उसके बाद पानी से कुल्ला कर लो। और दूसरा ये है कि अगर स्मोकिंग वगैरह की कोई हैबिट है तो उससे रिफ्रेन करिए अपने आप को। एंड फिर भी अगर सलाइवरी स्टेन्स बनते हैं तो ये थोड़ा सा क्लीनिंग रेगुलरली अपना वंस इन सिक्स मंथ्स या वंस इन अ ईयर करवा लें।
जी। और आपकी बहुत तारीफ हमारे श्रोता ने लिखकर भेजी है तो मैं <laughs> मैंने सोचा कि ये तो जरूर शामिल करना है। डॉक्टर साहब voice is fabulous appropriately being a professor of dentistry. ये तो आपकी जो आवाज़ है उसको बहुत पसंद करें।
ओह thank you
लिखने वाले ने अपना नाम नहीं लिखा है पर आप अगर सुन रहे हैं कार्यक्रम सुन ही रहे होंगे तो आप ज़रूर लिख दें तो मैं नाम भी पढ़ दूँ। और एक इन्होंने साथ में ये लिखा है कि आपने एक जो जानकारी दी है कि टूथ को कैसे इवैक्यूलेट इवैक्यूएट किया जाए एक्सीडेंट के टाइम मिल्क में रखने के लिए, वो इनको जानकारी अच्छी लगी।
शुक्रिया।
तो इसी तरह से आप हमारे कार्यक्रम को सुनते रहिए और, और अच्छी जानकारी मिलती रहेगी। एच सिंह न्यू दिल्ली से लिख रहे हैं, hello doctor, good afternoon, I have done root canal and bridge work, I feel chewing problem, क्या रेमेडी है?
I think gums के नीचे प्रॉब्लम होगी या रूट केनाल में भी प्रॉब्लम हो सकती है जिसमें किया गया तो एक बार डेंटिस्ट को दोबारा दिखाना ज़रूरी है।
जी, के डी त्रिपाठी लिख रहे हैं सेवेंटी एट ईयर्स के रांची से, मेरा टीथ टूट गए हैं, डॉक्टर कहते हैं डेंटल इम्प्लांट करा लें, तो ये सही सलाह है क्या?
अगर मेडिकल प्रॉब्लम नहीं है, इवैल्यूएशन ठीक हो रहा है तो फिर ठीक है, अगर लेकिन कुछ मेडिकली कॉम्प्रोमाइज्ड है तो एक सिलेक्शन ऑफ द केस बहुत ज़रूरी है।
जी, बहुत जनरल वाले प्रश्न हमारे पास आने लगे हैं, लेकिन आपके यहाँ रहने का फायदा हमारे सभी श्रोता उठाना चाहते हैं।
हम्म, कोई बात नहीं है। बिल्कुल।
नमस्ते जी, मेरा प्रश्न ये है कि क्या खट्टे फल दांतों को नुकसान पहुंचाते हैं और कुछ बच्चे नाखून चबाते हैं, तो क्या वे भी दांतों के लिए खतरा हो सकता है?
बिल्कुल, नाखून चबाना, मुंह में सुई रखना, मुंह में पेन रखना, पेंसिल रखना, सब नुकसान है।
जी, और खट्टे फल तो नहीं, आपने तो बोला ना खाने के लिए, तो
खट्टे हाँ ले सकते हैं, पर खट्टे में अगर आपके दांत किटकिटा रहे हैं, घिसे हुए हैं, ब्रक्सिज्म की आदत है, कुछ और प्रॉब्लम है, तो फिर उसमें थोड़े से और आपको सेंसिटिव हो जाएगा, तो फिर आप रिफ्रेन करोगे क्योंकि बार बार खट्टा लगेगा, नहीं तो और ठंड।
हाँ। हम्म, हम्म, लेकिन देखिए हमारे श्रोता बहुत ऐसी ऐसी जानकारी देखिए ये प्रश्न अनामिका जी ने किया है दिल्ली से, और बहुत कॉमन चीज़ है, हम लोग सब इसको देखते हैं और इग्नोर कर देते हैं।
हम्म हम्म
उन्होंने लिखा है we keep a brush in our travel kit and it remains unused till next travel, should we use it और should we throw it?
hmm hmm No, you can use it अगर उसको प्रॉपरली कैप करके रखा है, उसके ब्रिसल्स खराब नहीं तो ट्रैवल किट में क्या होता है, कोई और चीज़ों के साथ रख देते हो तो उसके ब्रिसल्स थोड़े से टेढ़े मेढ़े हो जाते हैं। ब्रिसल्स ठीक है तो आप यूज़ करो, कोई दिक्कत नहीं है।
जी, और मुझे लगता है कार्यक्रम का अब आखिरी क्वेश्चन होगा। Good afternoon Shalini ma'am, I am Aditi. मुझे एक जानकारी चाहिए, मेरे लेफ्ट साइड में ऊपर वाले दांत के ऊपर दांत के पीछे से एक एक्स्ट्रा दांत निकल रहा है और उसका क्या करूं मैं, खाना भी फंस जाता है और उसमें बहुत दिक्कत होती है मैम, प्लीज कोई रास्ता दिखाइए और बताइए।
एक्स्ट्रा टूथ है, एक्स्ट्रा उसको एक्सरे करके देखना होगा, और अगर उसको निकाल सकेंगे तो उसको बेटर है निकलवा देना, नहीं तो पक, पक्के दांत को भी खराब कर देगा वो आपके।
जी, तो अदिति आप फौरन जाएं, इसी कार्यक्रम को सुनने के जस्ट बाद जा सकते हैं और डॉक्टर को विजिट कीजिए और अपना इलाज या जैसा डॉक्टर साहब बोल रहे हैं करा लीजिए।
बिल्कुल।
तो बहुत सारी जानकारी आज इस कार्यक्रम के माध्यम से हम तक और हमारे श्रोताओं तक पहुंची है। तो बस अब समय है कार्यक्रम को समेटने का। तो जरूर बता दें डॉक्टर साहब को कि हमारे साथ डॉक्टर सुनीता गुप्ता हमारे साथ रही इस कार्यक्रम में। आप सीनियर प्रोफेसर हेड हैं department of oral medicine and radiology, Maulana Azad institute of dental sciences, New Delhi में, और हमने बात की आज ट्रॉमा एंड ओरल केयर पर। तो डॉक्टर साहब बहुत बहुत धन्यवाद कि समय निकाल कर आप यहाँ आई हैं और कार्यक्रम में आपने शिरकत की है।
Thank you.
बहुत बहुत धन्यवाद सभी श्रोताओं को भी इस कार्यक्रम से जुड़ने के लिए।
Thank you.
आप हमें कुछ लिखना चाहते हैं तो health A I Delhi at Gmail dot com पर लिख सकते हैं। स्वीकार करें हमारा नमस्कार।
Thank you Shalini.
अभी आप आकाशवाणी दिल्ली से विशेष फोन इन कार्यक्रम रेडियो डॉक्टर सुन रहे थे। कार्यक्रम की प्रस्तुतकर्ता थी शालिनी मित्तल।